सौंफ और मिश्री का सेवन शरीर के लिए बहुत फायदेमंद होता है। सौंफ और मिश्री खाने से शरीर की कई बीमारियां आसानी से दूर होगी। सौंफ और मिश्री के मिश्रण से खाना ठीक से पचता है और आंखों की रोशनी भी बढ़ती है। सौंफ और मिश्री के नियमित सेवन से मीठे खाने की इच्छा कम होने के साथ मुंह की बदबू से भी छुटकारा मिलता है। सौंफ में कई तरह के पोषक तत्व पाए जाते हैं, जैसे सोडियम, पोटेशियम, प्रोटीन और विटामिन सी। वहीं मिश्री में प्रोटीन, फाइबर, कार्बोहाइड्रेट और आयरन पाया जाता है। सौंफ और मिश्री अधिकतर लोग खाने के बाद खाते हैं। सौंफ और मिश्री खाने में स्वादिष्ट होने के साथ शरीर को लंबे समय तक हेल्दी भी रखती है। सौंफ और मिश्री के मिश्रण से पेट ठंडा रहता है और कई बीमारियां भी दूर होती हैं। अक्सर जब हम बाहर खाना खाने जाते हैं तो खाने के बाद सौंफ और मिश्री का मिश्रण दिया जाता है। इसके सेवन से अपच, गैस, ब्लोटिंग और कब्ज की समस्या से राहत मिलती है। सौंफ और मिश्री खाने के अन्य फायदों के बारे में जानने के लिए हमने बात की फिट क्लिनिक की डाइटिशियन सुमन से। अगर खाने के बाद आपको भी खाना पचाने में दिक्कत होती है तो खाने के बाद एक चम्मच सौंफ और मिश्री के मिश्रण का सेवन अवश्य करें। इसके सेवन से पेट साफ करने में मदद मिलने के साथ कब्ज की समस्या से राहत मिलती है। सौंफ और मिश्री खाने से ब्लोटिंग की समस्या आसानी से दूर होती है। सौंफ और मिश्री के मिश्रण खाने से मुंह की बदबू से छुटकारा मिलता है। बहुत से लोग मुंह की बदबू से काफी परेशान रहते हैं। ऐसे में खाने के बाद सौंफ और मिश्री खाने से मुंह की बदबू कम होने के साथ ओरल हेल्थ में भी सुधार होता है। यह मुंह की बदबू को भी कम करता है। सौंफ और मिश्री के सेवन से आंखों की रोशनी बढ़ती है। रोजाना इस मिश्रण को दूध के साथ लेने से आंखों की रोशनी बढ़ती है और आंख संबंधित बीमारियां भी कम होती हैं। इस मिश्रण को घर के बड़ों से लेकर बुजुर्गों तक आसानी से दिया जा सकता है। सौंफ और मिश्री के सेवन से शरीर की थकान और कमजोरी दूर होती है। सौंफ और मिश्री में पाए जाने वाला आयरन और प्रोटीन शरीर को ताकत देता है और कमजोरी को बढ़ाता है। अगर आपको बार-बार चक्कर आने की समस्या है तो सौंफ और मिश्री के मिश्रण का सेवन करें। सौंफ और मिश्री के सेवन से शरीर में आयरन बढ़ने के साथ हीमोग्लोबिन लेवल भी बढ़ता है। अगर आपके शरीर में खून की कमी है तो नियमित इसका सेवन करें। यह शरीर में ब्लड सर्कुलेशन को भी ठीक करता है। सौंफ और मिश्री का सेवन करने के लिए दोनों का मिश्रण बनाकर एयर टाइट कंटेनर में भरकर रखें। अब एक चम्मच खाने के बाद रोज इसका सेवन करें।
सौंफ और मिश्री के सेवन से शरीर को कई तरह के फायदे मिलते हैं। हालांकि अगर आपको कोई बीमारी या एलर्जी की समस्या है तो डॉक्टर से पूछकर ही इसका सेवन करें। अगर आप ब्लोटिंग, अपच और गैस की समस्या से परेशान हैं तो सौंफ और मिश्री का साथ में सेवन कर सकते हैं। इसके लिए आप एक चम्मच सौंफ के बीज लें, इसमें आधा चम्मच मिश्री मिलाएं। इन दोनों को एक साथ मिक्स कर लें। सौंफ और मिश्री को चबाते रहें। आप सौंफ और मिश्री का सेवन खाना खाने के बाद कर सकते हैं। खाना खाने के बाद सौंफ और मिश्री सेवन करना बेहद फायदेमंद होता है। आप रोजाना दो से तीन बार सौंफ और मिश्री को एक साथ ले सकते हैं। आयुर्वेद में सौंफ को काफी फायदेमंद माना जाता है। आयुर्वेद में पाचन क्रिया को बेहतर बनाने के लिए सौंफ का इस्तेमाल किया जाता है। आपको बता दें कि सौंफ की तासीर ठंडी होती है, साथ ही यह स्वाद में मीठी प्रकृति की होती है। ऐसे में सौंफ का सेवन करने से पित्त संतुलन में रहता है। सौंफ एसिडिटी और पेट की गर्मी को निकालने में मदद करता है। सौंफ एक ऐसी जड़ी बूटी है जो त्रिदोष नाशक है। यह पित्त, वात और कफ तीनों को संतुलित रखने में मदद करती है। सौंफ खाने से पाचन शक्ति बढ़ती है। जब वात बढ़ने की वजह से पाचन संबंधी समस्याएं होती हैं तो सौंफ का सेवन करना लाभकारी होता है। वहीं जब शरीर में पित्त बढ़ता है तो भी पेट की दिक्कतें हो सकती हैं। इस स्थिति में भी सौंफ खाना फायदेमंद होता है। अगर आप सौंफ और मिश्री का सेवन एक साथ मिलाकर करेंगे तो इससे ब्लोटिंग और गैस की समस्या पूरी तरह से दूर हो जाएगी।